खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
इस एनकाउंटर के बाद साइबराबाद के पुलिस कमिश्नर VC Sajjanar की जमकर तारीफ हो रही है। सज्जनार को एनकाउंटर किंग के नाम से भी जाना जाता है। क्या है VC Sajjanar की कहानी, दिखाते हैं आपको।
तेलंगाना की साइबराबाद पुलिस के कमिश्नर के नाम की आज पूरे देश में जय जयकार हो रही है। लोगों की नजर में पुलिस कमिश्नर VC Sajjanar हीरो बन गए।
ये जो किया है हम उनको सैल्यूट करते हैं और हम पुलिस के साथ ही है। आज हम तेलंगाना जो पुलिस है तहे दिल से अभिनंदन करते हैं।
हैदराबादी पुलिस को हम सलाम करते हैं।
उनका नाम सज्जनार है, लेकिन अपराधियों के लिए वो किसी काल से कम नहीं है। देश के लिए शुक्रवार की सुबह एक ऐसी खबर से हुई जिसे पढ़ने सुनने के बाद लोगों को यकीन नहीं हुआ। लोगों ने आंखें मलकर दोबारा खुद को यकीन दिलाया कि वाकई ऐसा हुआ है। पुलिस ने डॉक्टर के साथ रेप और हत्या के चारों आरोपियों को एनकाउंटर में मार गिराया। खबर इतनी बड़ी थी कि आग की तरह देश दुनिया में फैल गई और इस एनकाउंटर के साथ जिस नाम की सबसे ज्यादा चर्चा शुरू हुई वो नाम था साइबराबाद पुलिस कमिश्नर VC Sajjanar का। साइबराबाद के पुलिस कमिश्नर VC Sajjanar को लोग एनकाउंटर किंग के नाम से भी जानते हैं। आज हम आपको उसी एनकाउंटर किंग VC Sajjanar की कहानी बताते हैं। ये तस्वीरें करीब डेढ़ साल पहले चौदह मार्च दो हज़ार अठारह की हैं। VC Sajjanar को तेलंगाना के रंगारेड्डी जिले में पड़ने वाले साइबराबाद का पुलिस कमिश्नर बनाया गया। VC Sajjanar ने संदीप शांडिल्य की जगह कमान संभाली। उन्नीस सौ छियानवे बैच के I P S अधिकारी हैं VC Sajjanar. काफी तेज तर्रार अधिकारी माने जाते हैं सज्जनार। स्पेशल इंटेलिजेंस ब्रांच के आई जी भी रह चुके हैं। आंध्र और तेलंगाना में VC Sajjanar के नाम का डंका एक दिन में नहीं बजा। इससे पहले भी VC Sajjanar encounter कर चुके हैं, जिससे अपराधियों के लिए उनकी छवि एक आक्रामक पुलिस अधिकारी की है। दो हज़ार आठ में वारंगल जिले में छात्रा पर एसिड अटैक हुआ था। तीन आरोपियों को पुलिस ने एनकाउंटर में मार गिराया था। तब वारंगल के एस पी रहे सज्जनार ही ऑपरेशन की अगुवाई कर रहे थे। छात्रा पर तेजाब से हमले के आरोपियों पर आरोप था कि वो पुलिस पर हमला करके भागने की कोशिश कर रहे थे, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें ढेर कर दिया था।
इसके आठ साल बाद VC Sajjanar का नाम एक और एनकाउंटर की वजह से चर्चा में रहा। अप्रैल दो हज़ार पंद्रह में सिमी आतंकी समेत पांच आतंकी एनकाउंटर में मारे गए। एनकाउंटर उस समय हुआ जब उन्हें पेशी के लिए कोर्ट ले जाया जा रहा था। उस एनकाउंटर का क्रेडिट भी VC Sajjanar के नाम रहा। दूसरे एनकाउंटर में भी पुलिस का दावा है कि आतंकी बहाने से गाड़ी रुकवाकर पुलिस वालों की राइफल छीनकर भाग रहे थे, जिसके बाद उनका एनकाउंटर कर दिया गया। इन दो एनकाउंटर से सज्जनार का नाम पूरे तेलंगाना में फैल गया और आज उनके पुलिस कमिश्नर रहते रेप और हत्या के चार आरोपियों का एनकाउंटर हुआ है, जिससे पूरे देश में लोग VC Sajjanar को सलाम कर रहे हैं। महिला सुरक्षा को लेकर VC Sajjanar हमेशा से काफी जागरूक रहे हैं। साइबराबाद पुलिस कमिश्नर बनने के बाद उन्होंने महिला सुरक्षा को लेकर जागरूकता फैलाने के लिए कई एड कैंपेन चलाए।
Be aware, be safe, take care, always.
I T hub होने की वजह से साइबराबाद इलाके में महिला कर्मचारी भी बड़ी संख्या में रहती हैं। VC Sajjanar ने महिला सुरक्षा को लेकर कई कदम भी उठाए।
Hyderabad Police has always stood for the safety of women as its prime focus. During the last year, we have added more than new sixty thousand C C T Vs to the existing five thousand C C T Vs. Last year it was only five thousand C C T Vs, but this year we have almost reached sixty-five thousand C C T Vs. The coming year, with our goal is to reach one and a half lakh C C T Vs in the entire I T corridor area.
अपराधियों के लिए एक तरफ VC Sajjanar काल हैं तो दूसरी तरफ जनता के लिए वो हमेशा उपलब्ध रहना उनकी कार्यशैली का हिस्सा है। वृक्षारोपण हो या योगा, VC Sajjanar जन जागरूकता के कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। रेप के आरोपियों के एनकाउंटर के बाद VC Sajjanar सिर्फ लोगों की नजर में ही हीरो नहीं बने, बल्कि उनके घर में भी खुशी का माहौल है।
ಈ ಈ ಇವತ್ತಿನ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಬಗ್ಗೆ ಜಾಸ್ತಿ ಕಮೆಂಟ್ಸ್ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ, ಬಟ್ ಅವರೇನು ಸಿನ್ಸಿಯರ್ ಡೆಡಿಕೇಟೆಡ್ ಆಫೀಸರ್, ಅಷ್ಟ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಹೆಮ್ಮೆ ನಮಗಿದೆ. ಅವ ಸಾಫ್ಟ್, ಡಿಸಿಪ್ಲಿನ್ಡ್.
ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅವ್ರ ಫ್ರೆಂಡ್ ಸರ್ಕಲ್ ಎಲ್ಲರೂ ಕಾಲ್ ಮಾಡಿ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಸರ್?
ಹಾಂ, ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರೌಡ್ ಫೀಲ್ ಆಗಾಕತ್ತೈತಿ, ಹುಬ್ಬಳ್ಳಿ ಹುಡುಗ ಮಾಡಿದ್ದಾನ ಅಂತೇಳಿ.
पुलिस कमिश्नर रहते आज जो काम VC Sajjanar के साथ जुड़ा है, उसे देश में लंबे समय तक याद किया जाएगा।